पीजीआई में ऑक्सफोर्ड की CovidShield vaccine के मानव परीक्षण का पहला फेज सफल रहने के बाद वॉलंटियर्स को अब दूसरी खुराक दी गई है। मानव परीक्षण में 25 सितंबर को जिन तीन वॉलंटियर्स को vaccine की पहली खुराक दी गई थी, उन्हें ही दूसरी खुराक दी गई है। परीक्षण करने वाली टीम का कहना है कि इसमें शामिल तीनों वॉलंटियर्स की स्थिति संतोषजनक है। गुरुवार को उन वॉलंटियर्स के ब्लड सैंपल की जांच रिपोर्ट का परिणाम संतोषजनक आने के बाद यह निर्णय लिया गया। उनके एंटीबॉडीज रिपोर्ट भी बेहतर आई है। पीजीआई के निदेशक प्रोफेसर जगत राम ने बताया कि vaccine के मानव परीक्षण के पहले फेज की सफलता से टीम में उत्साह है। शनिवार को परीक्षण के क्रम को आगे बढ़ाते हुए वॉलंटियर्स को vaccine की दूसरी खुराक दी गई है। इसके बाद अब तय सीमा तक आंकलन किया जाएगा। यह प्रक्रिया vaccine की पहली खुराक ले चुके अन्य वॉलंटियर्स पर भी अपनाई जाएगी। सत्ताईसवें दिन ब्लड जांच कर रिपोर्ट के आधार पर अट्ठाईसवें दिन की खुराक दी जाएगी। प्रोफेसर जगत राम ने बताया कि पीजीआई में 25 सितंबर से शुरू परीक्षण के लिए अब तक 100 से ज्यादा वॉलंटियर्स को vaccine की खुराक दी जा चुकी है। वहीं अन्य वॉलंटियर्स की स्क्रीनिंग का काम जारी है। उनकी संख्या भी डेढ़ सौ के पार पहुंच चुकी है। कोरोना को मात देने के लिए विश्व भर में इस vaccine का मानव परीक्षण चल रहा है। चंडीगढ़ पीजीआई में मानव परीक्षण के लिए अब तक 500 से ज्यादा वॉलंटियर्स ने पंजीकरण कराया है। इसके लिए पंजीकरण का क्रम अभी जारी है।